नमस्कार दित्याति मित्रों आज हम अतीर के पत्र कक्षानव्वी विशे हिंदी के अंतरगत विनोबाजी और गांदी जी द्वारा रचित पाठ बे पहला कारियों का गीता का वर्ग चलाया इसमें 6 विद्यारतियों को अर्थ से सारी गीता सिखाई बिना पारिस्रमिक के पारिस्रमिक का अत्रवता है एक रुपेया भी मोहावजा न लेते होई दूसरा द्यानिश्वरी 6 ध्यार इस वर्ग में 4 विद्यारति थे तीसरा कारियों उपनिशत 9 इस वर्ग में 2 विद्यारति रहे चवता कारिय हिंदी प्रचार मैं सहय अच्छी हिंदी नहीं जानता फिर भी विद्यारतियों को हिंदी का समाचार को प्रपड़ने पढ़ाने का काम रखा हूं पांचवा कारिय अंगरी जी दो विद्यारतियों को सिखाई चटा कारिय यात्रा लगबग 400 मिल पैदल राजगर्ण, सिहगर्ण और तोरणगर्ण आदी ध्यास प्रिसिद्द के ले देखे साथवा कारिय प्रवास करते समय गीताजी पर प्रवचन करने का करम नी रखा था आज तक ऐसे कोई पचास प्रवचन किये अब यहां से असरम आते हुए पहले पैदल मुंबई जाओंगा और वहां से रेल से असरम पहुचूँगा मेरे साथ 25 वर्ष का एक विद्यारति प्रवास कर रहा था मुझसे गीता सीखने का उसका विचार है मैं अधिक से अधिक चैत्र शुकल एक को असरम पहुचूँगा आठवा कारे वाई में विद्यारति मंदल नामग एक संस्ता की स्तापना की उसमें एक वाचना रखोला और उसकी साहता के लिए चक्की पीसेने वाला एक वर्ग शुरू किया उसमें मैं और दुसरे 15 विद्यारति चक्की पीसते जो मशीन की चक्की पर पिसवाने में जाते उनका काम एक पैसे दो सिर के इसाब से करते और एक पैसे हम वाचना रखोले को दे देते थे पैसे वालों के लड़के भी इस वर्ग में शामिल हुए थे यह वर्ग को दो भाग चला दो मास चला और वाचनाले में 400 कुस्तकी खर्टी हो गई नवा कारिया सत्याग्रासराम के तत्व का प्रचार करने का मैंने काती प्रयास किया और दस्वाकारी बड़ोदा में दसपंदरंग इतरहे इन सब को लोग सेवा करने का की इच्छा है इस कारण वहां तीन वर्ष पहले हमने मात्रवाशा के प्रचार के लिए एक संस्ता स्तापित की थी इस संस्ता में वार्षी को त्सव में मैं गया था उत्सव का अर्थ है संस्ता के सबासत इकटे होकर क्या काम किया आगे क्या करना है इसकी चर्चा उसमें मैंने वहां हिंदी प्रचार करने का विचार रखा मेरी स्रद्दा है कि वह संस्ता इह काम जरूर करेगी आपनी हिंदी प्रचार का जो प्रयास सुरू किया है वो आगे ही निरंतर ऐसे ही चलता रहे इह विनोबाजी में गांधी जी को अपने कारें के बारे में पत्र में लिखकर कहा है धन्यवाद